हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका SSC CONSTABLE GD 2018। कुछ ऐसे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि देखिए किस तरीके से लापरवाही हुई है, कहाँ लापरवाही हुई है, या कहें कि कैंडिडेट जो है उसके साथ खिलवाड़ हुआ है एक तरह से। ये आप देख रहे हैं एक पीएसटी सर्टिफिकेट आप यहाँ पे देख रहे हैं, नाम रोल नंबर हमने हाइड किया है। ये हम आपको आश्वस्त करते हैं कि आपकी जानकारी जो है वो सार्वजनिक नहीं करेंगे। हम वीडियो बनाए जाते हैं, आपके रिकॉर्डिंग्स जो होती हैं उसके वीडियो बनाते हैं तो वो आपकी परमिशन से बनाए जाते हैं, दूसरे कैंडिडेट्स को जागरूक करने के लिए बनाए जाते हैं। आप लोग कॉल पे बात करते हैं, अपनी पर्सनल जानकारी शेयर करते हैं, बेझिझक कीजिएगा, कोई टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो देखिए कहीं ना कहीं लापरवाही हुई है और लापरवाही से सारा जो कैंडिडेचर है कैंडिडेट का, सारी उम्मीदें जो है वो ज़ाया हो गई। यहाँ पे ये PST PET certificate male candidate हैं, पाँच किलोमीटर रेस इन चौबीस मिनट्स ये क्वालिफाई हो गए, 170 हाइट है, सब कुछ ठीक है। यहाँ पे चेस्ट भी कंप्लीट है इनका, 80 टू 85 है। कहाँ हुआ था फिजिकल पीएसटी जो है ये बोर्ड के जो हम देखते हैं तो ये सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के बोर्ड में इनका फिजिकल हुआ है। अब इनका जब रिज़ल्ट निकला तो रिज़ल्ट में इनका नाम नहीं आया। इनके मार्क्स जो हैं वो जो फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स है, लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट, उससे इनके मार्क्स ज़्यादा हैं, तो इन्होंने आरटीआई लगाया। अब आरटीआई का क्या जवाब आया इनके पास में, तो आरटीआई का इनके पास में जवाब आया और वो जवाब भी कब आता देखिए, 12 मार्च 2021 को रिप्लाई इनको, डेट ऑफ एक्शन। अब यहाँ पर कहा गया है कि इन्होंने एसएससी को इन्होंने आरटीआई लगाया था। आरटीआई का रिप्लाई आता है, this section only process the result as per the information provided by the regional offices, CRPF and as per available record. SSC Delhi ने इनको जवाब दिया, you have, ये देखिए यहाँ पे कहा गया है कि unfit, not qualified in DME result and due to this your candidature has been not considered in final result allocation. Further, the applicant is informed that he should contact the office of Central Reserve Police Force and concerned regional office. यानी गेंद जो है वो एक पाले से दूसरे पाले में डाली जा रही है।
एसएससी दिल्ली ने क्या किया कि रीजनल ऑफिस के ऊपर टाल दिया, सीआरपीएफ पे टाल दिया। रीजनल ऑफिस में जब कैंडिडेट जाता है तो वहाँ पे उसको कहा जाता है हमने रिकॉर्ड दिल्ली भेज दिया। खुद आप देख सकते हैं किस तरीके से खिलवाड़ हुआ है ये। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि चलिए ठीक है, ये कैंडिडेट जो है ये डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन में अनफिट हो गए थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इनका ये कहते हैं कि मुझे फिट कैंडिडेट्स के साथ में फ़ोटो मेरी खींची गई थी। आपको सबको पता है कि डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन में कोई कैंडिडेट अनफिट हो जाता है, उसको अनफिट का सर्टिफिकेट दिया जाता है। उसको फिट का भी बहुत सारे सेंटर्स पे, सीआरपीएफ के सेंटर पे फिट का भी स्लिप दिया गया था, यही जो आपका भर्ती है इसमें। अब बात यह आती है कि यदि किसी कैंडिडेट को डीएमई में अनफिट किया गया है तो वो चाहे कैसा ही हार्ड से हार्ड पॉइंट हो, यहाँ तक कि एक उंगली कटी हुई थी कैंडिडेट की, तो उन्होंने भी सिविल डॉक्टर से फिटनेस लेकर अपील किया। अब इनका जो रिजल्ट शीट है वो हम डिस्कस करते हैं। देखिए ये इनका रिजल्ट शीट है, गुजरात के कैंडिडेट हैं ये। हाइट चेस्ट कोई रिलैक्सेशन नहीं है। डीएमई आरएमई रिजल्ट, अब देखिए कौन ऐसा कैंडिडेट होगा जो डीएमई में यदि अनफिट हो जाता है तो वो अपील नहीं करेगा। यदि अपील ये अनफिट हो जाते तो जाहिर सी बात है इनको सर्टिफिकेट दिया जाता, और सर्टिफिकेट दिया जाता तो चाहे कितना ही हार्ड से हार्ड पॉइंट हो, यहाँ तक कि कलर ब्लाइंड होता है, कंप्लीट कलर ब्लाइंड, तो भी सिविल डॉक्टर जो है वो उसको एक कैंडिडेट को हेल्प करने के हिसाब से, कई सिविल डॉक्टर हमारे बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, बहुत पॉजिटिव हैं, जो उस पर किसी न किसी तरीके से उसकी हेल्प करने के लिए कि ये नॉर्मल रीजन में है, ये चल सकता है, कुछ भी वो लिखते हैं, लेकिन वो फिटनेस ज़रूर दे देते हैं। और फिटनेस यदि सिविल डॉक्टर ने फिटनेस दे दिया तो आपका री मेडिकल आएगा। अब यहाँ पर तो इनका शो कर रहा है कि री मेडिकल तो इनका यानी कि हुआ ही नहीं, यानी इनका रिकॉर्ड जो है वो वहाँ पे इनको फिट शो किया गया था, इनको फिट का रिज़ल्ट बताया गया। फिट का रिज़ल्ट बताने के बाद इनकी फ़ोटो खींची जाती है फिट कैंडिडेट्स के साथ में। अब इन कैंडिडेट का ये डाउट है कि सर अब मैं यदि केस करता हूँ तो क्या मैं अभी केस कर सकता हूँ। अब इन इन्होंने जब इनका रिज़ल्ट निकला था, जब आपको 21 जनवरी को रिज़ल्ट आया था, उस समय हमने इनको एडवाइस किया था कि आप एप्लीकेशन दीजिए और वो एप्लीकेशन आप किसी एडवोकेट से कंसल्ट करके आप एप्लीकेशन लिखिए, क्योंकि आप एप्लीकेशन लिखते हैं उसमें आपके सारे तथ्य नहीं आते हैं। अब ये सबसे बड़ा पॉइंट था इनका, जो पॉइंट है कि ये कोर्ट में जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि ये ठीक है, ये अनफिट थे, बहुत अच्छी बात है कि ये अनफिट थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अनफिट थे। अनफिट थे तो इनको अनफिट का सर्टिफिकेट क्यों नहीं दिया गया?
और अनफिट का सर्टिफिकेट नहीं दिया गया तो इनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, क्योंकि सभी अनफिट कैंडिडेट्स को अनफिट का सर्टिफिकेट दिया था। अनफिट का सर्टिफिकेट यदि इनको दिया जाता तो ये भी अपील करते, ये सिविल डॉक्टर से फिटनेस लेते, कुछ भी एक्सरसाइज करते, सर्जरी करवाते, जो भी रीज़न दिया है अनफिट का तो उसको फिट होने की हर कोई कोशिश करता है। आपको सबको पता है, आपने भर्ती प्रक्रिया आपने देखी है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या हुआ है, लापरवाही हुई है, कहीं ना कहीं किसी सक्षम प्राधिकारी ने अपनी ड्यूटी सही तरीके से नहीं की। या तो इनका फिट का रिजल्ट जो है वो अनफिट शो हो गया, या ये अनफिट थे वाकई और इनको फिट उस दिन रिजल्ट बता दिया गया। अब क्या होगा, तो सीआरपीएफ एसएससी ने गेंद डाल दी सीआरपीएफ के पाले में, रीजनल ऑफिस के पाले में। रीजनल ऑफिस में गए, वहाँ पे कहा कि हमने रिकॉर्ड दिल्ली भेज दिया है। यानी कि ये सब जो है विसंगतियाँ इस भर्ती में बहुत सारी आ रही हैं। तो जो हमारे पदाधिकारी, जो हमारे अफसरान जो वेतन लेते हैं इसी चीज़ का कि भर्ती पूरी पारदर्शिता से होनी चाहिए, पूरी सही तरीके से होनी चाहिए, खिलवाड़ नहीं होना चाहिए, उन्होंने कहीं ना कहीं किसी ना किसी पदाधिकारी ने, किसी अफसर ने किस इसमें अपनी ड्यूटी सही तरीके से नहीं की। अब रिकॉर्ड जब ये, अब ये कैंडिडेट का डाउट है कि सर मैं अब केस करता हूं तो क्या होगा, बिल्कुल अभी कर सकते हैं। उससे पहले हम इनको एडवाइस करते हैं कि आप एक एप्लीकेशन अच्छे से एडवोकेट से कंसल्ट करके एक एप्लीकेशन आप दीजिए और उसमें ये सब पॉइंट उठाए जाएं कि ठीक है मैं अनफिट था तो मुझे अनफिट का सर्टिफिकेट क्यों नहीं दिया गया। यदि मुझे अनफिट का सर्टिफिकेट दिया जाता तो मैं अपील करता, और मैं अनफिट था तो मुझे अब दीजिए, आप मेरे को अनफिट का सर्टिफिकेट दीजिए मेरा, मैं अपील करूंगा। मैं हो सकता है सिंपल नॉर्मल सा पॉइंट था कि एक नौकनी था, कैरिंग एंगल था जिसमें ये एक्सरसाइज करके ठीक हो जाते, या इनको कलर ब्लाइंड का पॉइंट दिया, क्या पॉइंट दिया, अनफिट किया है तो कुछ ना कुछ पॉइंट तो दिया होगा। तो ठीक है, मुझे उस समय नहीं दिया, आपने गलती से नहीं दिया, तो कोर्ट आदेश करेगा इसमें, माननीय न्यायाधीश महोदय दोनों पक्षों की बात सुन के आदेश करेंगे कि ठीक है, जब आप सभी अनफिट कैंडिडेट्स को आप सर्टिफिकेट दे रहे थे तो इनको क्यों नहीं दिया, और इनको नहीं दिया तो इनको अब दे दीजिए। और ये अपील करेंगे, ये सिविल डॉक्टर से फिटनेस लेकर इनको भी दीजिए आप पंद्रह दिन का समय, और अपील ये करेंगे, इनका री मेडिकल कीजिए, और यदि ये री मेडिकल में फिट हो जाते हैं तो इनके मार्क्स जो हैं वो लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट, इनकी कैटेगरी के लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट से ज़्यादा हैं, इनको भी भर्ती किया जाएगा। ये बता देता हूँ आपको। ये सब जो है आपको पता नहीं होता है, इसलिए आप चुपचाप आंसू बहा के घर पे बैठ जाते हैं।
तो दोस्तों, रुकना नहीं, थमना नहीं, अब ठानना है और नाइंसाफ़ी होती है तो उसके खिलाफ लड़ना है, क्योंकि किसी भी जंग को जीतने का पहला उसूल है जंग की शुरुआत करना। आप जंग की शुरुआत किए बिना जंग जीतने की कल्पना करते हैं, वो बहुत, इसको कहते हैं कि बेमानी है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा मोबाइल नंबर दिया जा रहा है, उस पर आप व्हाट्सएप डिस्कस कर सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा कॉल करते हैं, देखिए फिर बता देता हूं आपको कि कॉल पे बात नहीं हो पाएगी। आप चाहे जितने कॉल करें, वीडियो कॉल करते हैं, व्हाट्सएप कॉल करते हैं, वॉइस कॉलिंग करते हैं, नॉर्मल कॉल करते हैं, कॉल पर आप डिस्कस करेंगे तो उसका नॉर्मल फिफ्टी रुपीज़ फ़ीस है, वो पे करके बात हो पाएगी। इसमें आपको यदि बुरा लगता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ कैंडिडेट्स कहते हैं कि आप ये सब कमाई के लिए करते हैं। देखिए, कमाई की जहाँ तक बात आती है तो मुझे सरकार नहीं देती है। ये चैनल जो रन होता है तो ये आप सबके सहयोग से रन होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। इस तरह का आपके साथ भी यदि कोई नाइंसाफ़ी हुई है तो हम आपके लिए तैयार हैं, जैसा भी हमसे हेल्प बनेगा हम बिल्कुल करेंगे। चैनल आपका है, आपके सपोर्ट के लिए है और आपके सपोर्ट से चलता है। जय हिंद।